Hello everyone, welcome to Magnet Brains. My name is Hemant Tumre. स्वागत किया जाता है आपके अपने चैनल Magnet Brains पे, जो प्रोवाइड करता है quality education full course content के साथ। जी हाँ, फुल कोर्स कंटेंट, कुछ भी ऐसा नहीं है सर जो आपको प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। 100% क्वालिटी एजुकेशन आपको दी जाती है। आप सभी जानते हैं Magnet Brains के दो चैनल है, Magnet Brains English medium, Magnet Brains Hindi medium. Magnet Brains English medium में सारे topic wise NCERT solution, MIQs, MCQs, one shot, crash course, DPP और पीवाईक्यूज, सॉरी पीवाईक्यूज और डीपीपीज पूरे करवाए जाते हैं प्रैक्टिस के लिए। साथ ही साथ बच्चों को प्रॉब्लम होती है सर नोट्स में, सर नोट्स कैसे बनाएंगे, तो मैंने कहा भैया नोट्स भी प्रोवाइड करता है Magnet Brains आपको। ई बुक्स, E-Notes, इसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी शानदार और मजेदार तरीके से। साथ ही साथ Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल है जो क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की एजुकेशन देता है बढ़िया और शानदार तरीके से। कोई दिक्कत की बात नहीं होगी सर, टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। इसमें cbse बोर्ड के साथ वो चार स्टेट बोर्ड को कवर करता है, MP board, UP board, Bihar board और राजस्थान बोर्ड। और जो सेगमेंट अपन इंग्लिश मीडियम में पढ़ाते हैं वही सेगमेंट हिंदी मीडियम में। सर कोई दिक्कत नहीं है, <coughs> बस आपको लगे रहना है बिंदास और शानदार तरीके से। मैंने कहा ठीक है सर। सर तो आज क्या देखेंगे, अगर आपको <coughs> याद हो तो फिजिकल प्रॉपर्टीज खत्म कर चुके थे। Yes sir, yes sir, sir physical properties हो गई थी। आज बारी है chemical properties of amines की। किसकी बारी है? Chemical properties of amines की। बिल्कुल chemical properties of amines की। सर अब बारी ऐसी है कि हम अमीन से क्या-क्या बना सकते हैं ये देखने वाले हैं अपन। क्या देखने वाले हैं? अमीन से क्या-क्या बनाने वाले हैं ये देखेंगे अब अपन। तो अपन को आज यही देखना है कि सर क्या-क्या बना सकते हैं अपन अमीन से। तो आज मजा आने वाला है सर, आज जम के मजा आएगा, टेंशन नहीं लेना है। कुछ तो आपको पुरानी यादें ताजा करेंगे। जी हाँ, पुरानी यादें ताजे करने वाले हैं। अच्छा सर ऐसा क्या बनाने वाले हो? मैंने कहा अभी देखता हूं, अभी बताता हूं आपको बढ़िया तरीके से। करें चालू जल्दी एक बार भैया, कॉपी पेन लेके सब आ जाओ, कॉपी पेन लेके बढ़िया तरीके से आ जाओ, फिर स्टार्ट करते हैं बढ़िया और शानदार तरीके से। अच्छा फिजिकल प्रॉपर्टीज वाला किस किस ने देख लिया था जल्दी बताएंगे। फिजिकल प्रॉपर्टीज वाला कौन कौन देख लिया था जल्दी बताइए। मैंने हाथ ऊपर कर दिया सर, मेरा हो गया, मेरा हो गया सर, मेरा हो गया, बिल्कुल हो गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है, फिजिकल प्रॉपर्टीज हो गया। मैंने कहा ठीक है सर, अच्छी बात है, फिर तो, फिर तो आगे चलने वाली बात है। यस सर, ये लीजिए सर, सबसे पहला alkylation. Alkylation मतलब कि amines में alkylation करवाएंगे, और alkylation के लिए अपन किसका यूज करते हैं? ओ अयो हेलो अल्केन, अयो हेलो अल्केन, इनका यूज कर सकते हैं। सर ये तो जानी पहचानी रिएक्शन दिख रही है, बताएं हम आपको, आपने हमें पढ़ाई है। मैंने कहा क्या पढ़ाई है, मेरे को तो याद ही नहीं है। चलो देखो <coughs> सर, ये देखिए, ये देखा, alkylation करवाना है ना। alkylation का मतलब क्या होता है सर? सर हमें, हम जानते हैं alkylation का मतलब होता है अल्काइल ग्रुप का जुड़ना। ओके सर, तो देखो ना सर, ओ सर वो कुछ हुआ ही नहीं, आप पहले ही ओ चिल्ला रहे हो। मैंने कहा रुको ना, ये H, ये Cl से कहता है क्या अपन चलें बढ़िया घूम के आते हैं, और ये CH3 इसके पास लग जाता है। मैंने कहा ठीक है सर, कोई दिक्कत की बात थोड़ी है। तो अगर आप प्यार से देखो, अगर आप प्यार से देखो तो सर एक CH3 जुड़ चुका है, और क्या ये मिथाइल है? बिल्कुल है। क्या ये अल्काइल है? बिल्कुल है। अगर अल्काइल अमीन में जुड़ गया तो क्या कहेंगे रिएक्शन को? alkylation. क्या कहेंगे? alkylation. मैंने कहा सही बोल रहा सर, मैंने कहा बिल्कुल सही बोल रहा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। चलो इसका नाम अगर कोई बताए तो मैं मान जाऊं, जल्दी इसका कोई नाम बता दे तो <coughs> इसका कोई नाम बता दे तो मैं मान जाऊं, जल्दी इसका नाम लिखिए फटाफट जल्दी। चलो भैया तो नाम लिख लो यार, नाम लिख लो भैया, नाम लिख लो, चुरा लो, है ना। चलो भैया क्या नाम हो जाएगा? एन मिथाइल, और सर एक कार्बन का अमीन है मिथेन अमाइन। क्या हो जाएगा? एन मिथाइल मिथेन अमाइन। कोई दिक्कत की बात नहीं है सर, बिल्कुल सही लिखा हुआ है सर। हमने कहा सर जी बिल्कुल सही होता है, कोई प्रॉब्लम की बात यहां पर होती नहीं है। अच्छा सर अगर सेकेंडरी होता तो <coughs> मैंने कहा उससे भी करवा देंगे हम, हमें करवाने में थोड़ी कोई दिक्कत है, ये हम कर चुके हैं। देखो इसी के अंदर आ जाओ, सेकेंडरी वाला ले लेता हूं। ये देखो, ये देखो, दिखा CH3Cl। तो आप प्यार से देखना सर, ये H ये Cl कहेगा चलें चलें बिल्कुल चलें, निकल लिया भैया। अब ये वाला जाएगा नारा नारा ना ना नारा नारा ना, ये देखिए भैया बिल्कुल मेरे हिसाब से तो कोई दिक्कत की बात नहीं होनी चाहिए। <coughs> ये देखिए सर, तो N पे अगर देखें तो इस बार दो आ गए, तो N comma N dimethyl methane amine, N comma N dimethyl methane amine, ये कहलाता है सर alkylation. अब चाहो तो आप टर्शरी का भी करवा देते, कोई दिक्कत की बात नहीं है, जो भी होता, लेकिन भैया ये तो हो गया, ये बन गया हमारा टर्शरी। टर्शरी का होता नहीं, क्वाटरनरी सॉल्ट बन जाएगा। तो ये हमारा थर्ड डिग्री वाला अमीन है और ये हमारा सेकेंड डिग्री वाला अमीन है, है ना। आपने alkylation करवाने को बोला था तो alkylation हो गया, लेकिन वो बन अमीन ही गया, एक से दूसरा अमीन, दूसरे से तीसरा अमीन तैयार हो रहा है, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं है। लेकिन हमने alkylation करा के देखा, alkylation का मतलब होता है addition of alkyl group, addition of alkyl group. अब हम क्या करें कि अल्काइल ग्रुप से ऐड करके हम हमारे ही दूसरी प्रजाति को जन्म दे रहे हैं, मतलब प्राइमरी से सेकेंडरी, सेकेंडरी से टर्शरी, तो ये चीज हो गई। चलो भैया जल्दी नोट डाउन करिए, ये हो गया भैया alkylation बढ़िया तरीके से समाप्त। एक नंबर, एक नंबर, एक नंबर, एक नंबर, बिल्कुल कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं आई है। जल्दी देख लो एक बार, जल्दी फटाफट, कोई दिक्कत आए तो बता दीजिएगा। डन। चलो भाई अब देखेंगे acylation. सर alkylation हो गया, acylation तो सिंपल सी बात है, acylation में क्या होगा सर? असाइल ग्रुप जुड़ेगा। acylation में, acylation में क्या होगा भैया? एडिशन ऑफ असाइल ग्रुप होगा भैया। क्या होगा? एडिशन ऑफ, एडिशन ऑफ कौन सा ग्रुप होने वाला है भैया? Acyl group, A C Y L, acyl group. बेटा स्पेलिंग सही लिखना, ए सी वाई एल। कहोगे सर कौन बोल रहा है, जो है ना कभी कभी ऐसा डॉक्टर की राइटिंग बना देता है। मैंने कहा हाँ यार कभी कभी हो जाता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। असाइल ग्रुप, असाइल ग्रुप में क्या होता है सर मैं बता रहा हूं, आपका ये वाला ग्रुप जुड़ता है, हाँ ये वाला ग्रुप जुड़ता है acylation में, है ना। इसको लाने के लिए, इसको लाने के लिए हम दो तीन चीजों का यूज कर सकते हैं, हम दो तीन चीजों का यूज कर सकते हैं। एक हम कर लेते हैं एसिड क्लोराइड्स को ले आते हैं, एक हम एसिड क्लोराइड्स को ले आते हैं। एसिड क्लोराइड्स क्या होते हैं सर? अरे अभी सब हर रिएक्शन करके दिखाऊंगा बबुआ, और सब पढ़ाया भी है। इसको ले आते हैं, मतलब ये इथेनॉइल क्लोराइड हो गया, ये पहला हो गया एसिड क्लोराइड। दूसरा अगर नहीं मानो तो ईस्टर्स को ले आते हैं, ईस्टर्स की मदद से भी अपन का असाइल ग्रुप आ जाता है। या फिर तीसरा एसिड एनहाइड्राइड को ले आते हैं। किसको ले आते हैं? एसिड एनहाइड्राइड को ले आते हैं। किसको ले आते हैं? Acid anhydride. ये तो पता होगा ना एसिड एनहाइड्राइड। अरे यार सब पता है तुम लोग को, है ना, उल्लू बनाते हो मेरे को। ये देखो भाई ईस्टर तो नहीं बना, ये रहा एसिड एनहाइड्राइड। या तो इसको ले लो, या तो ईस्टर ले लो, <coughs> या तो एसिड क्लोराइड ले लो। ये तीनों ले लोगे तो आपको असाइल ग्रुप मिल जाएगा। तो आपको कौन सा ग्रुप मिल जाएगा? असाइल। और जब ये असाइल ग्रुप अमीन से रिएक्शन करता है तो पता है प्रोडक्ट में क्या बनता है? प्रोडक्ट में क्या बनता है भैया? इसके प्रोडक्ट में एक और भैया बन जाते हैं, कक्का जी। कौन से कक्का जी? सर जी अमाइड्स। अभी अपन देखेंगे अमाइड्स बनते हैं सर।
क्या बनते हैं? अमाइड्स बनते हैं सर, अमाइड्स, जो कि अभी अपन देखने वाले हैं बिल्कुल मजेदार तरीके से। <coughs> बिल्कुल अमाइड्स। और मैं कह रहा हूं कुछ नहीं होता सर, सिर्फ हाइड्रोजन निकलेगा। मैं कह रहा हूं आपको अमीन में से हाइड्रोजन निकलेगा, असाइल में से कुछ ना कुछ पार्ट निकलेगा, बस सिंपल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है। इतने आसान तरीके से बताऊंगा, मक्खन की तरह उतर जाएगी एकदम दिमाग में, ठीक है। और कैप्चर्ड इन हार्ट कर लीजिएगा भैया, दिल में बसा लीजिएगा, बिल्कुल कोई दिक्कत की बात नहीं होने वाली है, ठीक है। चलो आ जाओ। Aliphatic and aromatic primary and secondary amines react with acid chlorides. किससे? एसिड क्लोराइड्स या फिर एनहाइड्राइड्स या फिर ईस्टर, इन तीनों से रिएक्शन करते हैं बाय न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, है ना। ये न्यूक्लियोफिलिक से डरा मत करा करो, न्यूक्लियस लविंग है, नेगेटिव लोग होते हैं, इनको तो ऐसे पॉजिटिव में घेरेंगे ना, मजेदार, ठीक है। This reaction is known as acylation, इसी को acylation कहते हैं, असाइल ग्रुप का जुड़ना। You can consider this reaction as the replacement of hydrogen atom. मैंने कहा ही था हाइड्रोजन एटम ही निकलेगा NH2 में से, NH में से, group via <coughs> acyl group. Acyl group आएगा, हाइड्रोजन को निकाल देगा, ठीक है। This product obtained by acylation reaction are known as amides. Acylation में जो बनता है वो कौन बनता है? अमाइड्स बनता है। बस इसका स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी, फटाक से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बताता हूं। मजा आने वाला है सर इसके अंदर तो। <coughs> एक नंबर मजा आने वाला है, अगर नहीं आए तो बात वाली बात। जल्दी फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे तेजी में। क्लियर करूं? पक्का? इजी है बिल्कुल। चलो भैया एक बार दिल बना दो, दिल दे दिल, ठीक है। अच्छे से पढ़ना है सर, केमिकल प्रॉपर्टीज बहुत आसान है, लेकिन इंपॉर्टेंट भी बहुत ज्यादा है, ठीक है। कर लिया, एक बार क्लियर कर रहा हूं, फिर आपको इसका स्क्रीनशॉट लेने दूंगा। चलो भाई जल्दी स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए कर लिया स्क्रीनशॉट, कोई दिक्कत तो नहीं है, बढ़िया तरीके से, ठीक है सर। सर पता है इसको रिएक्शन को करवाने के लिए अपन थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग बेस लेते हैं। क्या लेते हैं सर? स्ट्रॉन्ग बेस, क्योंकि पता है जो अमीन्स होते हैं ना, ये ऑलरेडी बेसिक इन नेचर के होते हैं। जो अमीन्स होते हैं ऑलरेडी बेसिक नेचर के होते हैं। तो हमें क्या होता है कि बेसिकली स्ट्रॉन्ग बेस लेते हैं हम, क्योंकि यहां से हमें पता है कि एसिड क्लोराइड वगैरह रहते हैं, तो हमें रिमूवल करवाना पड़ता है HCl का। किसका रिमूवल करवाना होता है? HCl का। तो हमें रिएक्शन को थोड़ा उस साइड डायरेक्शन में मूव करवाना है कि फटाफट HCl निकालते चलो, सटासट काम करते चले। इसीलिए हम इस रिएक्शन को थोड़ा सा बेसिक मीडियम में करवाना प्रोसीड करते हैं। The reaction is carried out in the presence of base stronger than the amines. Amine से स्ट्रॉन्गर बेस होना चाहिए, इसमें अपन पिरिडीन ले लेते हैं, which removes HCl so formed and shift the equilibrium to the right hand side. और इक्विलिब्रियम को राइट हैंड साइड पर रखता है तो फटाफट रिएक्शन होती चली जाती है और हमें acylation मिलता चला जाता है, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं होती है। डन, जल्दी बताओ, यहां तक क्लियर है? पक्का? इसका बेटा लिखते पूरा चलना जो मैं बता रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए कर लिया स्क्रीनशॉट, बढ़े आगे। चलो अब दिखाता हूं कैसे होता है सर। पहले प्राइमरी अमीन लेता हूं, ये देखो, देखा, बहुत सुंदर है। इसके पास लोन पेयर है, ठीक है, ठीक है। अब इसकी रिएक्शन, अब इसकी रिएक्शन किसके साथ, जरा प्यार से देखिएगा। आ, अपना C H three C O C L के साथ, दिख रहा है। अब भैया ऑक्सीजन की फितरत आप लोग जानते हैं, ऑक्सीजन आदमी बहुत बुरा है। क्या कहता है, एक बॉन्ड को अपनी तरफ लेता है, कहता है चाल इधर आ, तो ऑक्सीजन के ऊपर माइनस, इसके ऊपर प्लस, इसके ऊपर प्लस। अब भैया ये कहता है हमको तो चाहिए, हमको तो अटैक करना है, ये इलेक्ट्रॉन चाहिए, दिख रहा है, इस इलेक्ट्रॉन पे इसकी नीयत आई। मैंने कहा ठीक है सर बनाओ, पहले सी एच थ्री बनाया, एन बनाया, नीचे एच लगाए, नीचे क्या लगाए, एच लगाए, और इसने जाके इस पर अटैक किया, ये कर दिया अटैक, दिख रहा है। अब नीचे सिंगल बॉन्ड ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के ऊपर माइनस चार्ज क्यों, क्योंकि उसने इलेक्ट्रॉन ले लिया है। यहां Cl लगाए और ऊपर लगाए सी एच थ्री, ये वाला। अब भैया ऑक्सीजन अपना इलेक्ट्रॉन वापस दे रहा है, ये बन गया, इतना क्लियर हुआ। नाइट्रोजन के ऊपर हो गया भैया कौन सा चार्ज, पॉजिटिव चार्ज। कौन सा हो गया, पॉजिटिव चार्ज। क्यों हुआ, रीजन बताता हूं, क्योंकि उसके पास भैया देखिए ध्यान से देखिएगा, हम्म, भाई के एक वो नहीं दिख रहा ना, दो हाइड्रोजन है ना उसके पास, देखो ना, और उसके ऊपर हो गया पॉजिटिव चार्ज, दिख रहा है बिल्कुल। अब भैया ऑक्सीजन अपना इलेक्ट्रॉन वापस दे रहा है, ये देखो वापस देगा तो डबल बॉन्ड हो जाएगा, डबल बॉन्ड हो जाएगा तो भैया यहां तो पांच वैलेंसी हो जाएगी। तो उसी टाइम पे क्लोरीन कहता है अब अपना समय आ गया, अपन निकलते हैं, तो क्लोरीन यहां से निकल जाएगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, यहां से नाइट्रोजन कहता है मुझे भी मेरा इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो उसने तो खुद कार्बन को दिया, तो कार्बन से तो लेगा नहीं, तो हाइड्रोजन से कहता है ला इधर दे, इधर दे, इधर दे, तो बेचारा यहां से हाइड्रोजन गायब। तो अब देखो क्या होगा, सी एच थ्री, ध्यान से देखना, सी एच थ्री एन के नीचे एक एच लगाए, ऊपर वाला एच गया, ये वाला एच गया, फिर सी, ये वाले वापस आ गए थे, डबल बॉन्ड आ गया, और बगल में सी एच थ्री, सी एल चला गया, ये सी एल चला गया और ये एच चला गया, क्या बना लेगा, एस सी एल। तो देखिए सर एस सी एल निकल गया, स्ट्रॉन्ग बेस के प्रेजेंस में ये रिएक्शन होती है, और ये बन गया आपका कंपाउंड। अब आप ध्यान से सुनिएगा, अगर ये सी एच थ्री की जगह एच होता, अगर सी एच थ्री की जगह एच होता तो क्या होता है, C H three C O N H two, amide होता क्या नहीं होता? बस उसी की जगह कौन आ गया सर, हमारा मिथाइल ग्रुप आ गया। तो ये जो कंपाउंड बन रहा है ये अमाइड का ही डेरिवेटिव है। किसका डेरिवेटिव है, अमाइड का। तो इसको लिखते कैसे हैं, एन पे क्या लगा हुआ है, मिथाइल लगा हुआ है। मैंने अभी बताया था आपको अमाइड ही बनेंगे, एन मिथाइल एक दो इथेन अमाइड।
ethane amide, N methyl ethane amide, ये देखिए एन मिथाइल इथेन अमाइड, जल्दी देखिए एन मिथाइल इथेन अमाइड, जल्दी देखिए। सर प्रोसेस बिल्कुल इजी है, डरना नहीं है, जो डर गया सो मर गया भैया, जो डर गया सो मर गया, मर गया इन द सेंस बनेगा ही नहीं बिल्कुल। तो भैया डरना नहीं है, हमेशा एकदम पूरी जान लगा के आगे बढ़ जाना है। यस सर देख लेंगे सर। तो ये ए पार्ट है। <coughs> अभी इसी का मैं सेकेंडरी बता सकता हूं, बहुत मजा आएगा सर। पहले इसको नोट डाउन करो बढ़िया तरीके से। अरे एक मिनट में हो जाएगा। सेकेंडरी बनाना है, सेकेंडरी की तो जरूरत ही नहीं है। देखो सर इसी को ही सेकेंडरी बना दूंगा, दो मिनट के अंदर बना दूंगा, जल्दी फटाफट नोट डाउन करो पहले। सेकेंडरी में क्या होने वाला है सर? सेकेंडरी में हम जानते हैं, ले लिया स्क्रीनशॉट, चलो इसी को बी बनाते हैं। सेकेंडरी अमीन में क्या होता है सर? यहां पर एच थोड़ी होगा, यहां पर सी एच थ्री होगा। तो मैंने कहा बस, तो यहां पे भी यही होगा भैया, एक जगह पे सी एच थ्री होगा बस, ओके। तो यहां पे भी क्या होगा, यहां पे भी एक जगह सी एच थ्री होगा बस, ओके। सेकेंडरी से बन गया, क्या दिक्कत की बात थी। और बस इसका नाम बदल जाएगा, नाम अलग हो जाएगा। ये देखिए नाम बताते हैं, दो मिथाइल लग गए सर, सर दो मिथाइल लग गए, तो N comma N dimethyl, N comma N dimethyl, बस बन गया, बन गया भाई, बन गया, बी हो गया। लो भैया सेकेंडरी से हो गया। सर टर्शरी से नहीं हो पाता। <coughs> क्यों सर टर्शरी से क्यों नहीं हो पाता? क्योंकि सर वो भी बताऊंगा, पहले इसको नोट डाउन करो, वो भी बताऊंगा, पहले इसको नोट डाउन करो जल्दी, उस पर ही बात करेंगे अपन। अरे टेंशन मत लो, अपन सब पे बात करेंगे, एक एक करके किसी को नहीं छोड़ेंगे सर, किसी को नहीं छोड़ेंगे सर। मैंने आपको बोला ना, आश्वासन देता हूं किसी को नहीं छोड़ा जाएगा, बिल्कुल। चलो अब टर्शरी की बारी, बिल्कुल टर्शरी में क्या होता है बबुआ? <coughs> यही होगा, ये होगा। तो भैया यहां पर अगर आप देखें तो यहां से तो कोई एच निकल ही नहीं पाएगा, एच नहीं निकलेगा तो एचसीएल नहीं निकलेगा, इसीलिए आपकी टर्शरी में ये रिएक्शन नहीं हो पाती, क्योंकि कोई एच ही नहीं है एचसीएल निकालने के लिए, कोई एच ही नहीं है क्या निकालने के लिए भैया, एचसीएल निकालने के लिए, कोई भी एच नहीं है क्या निकालने के लिए, एचसीएल निकालने के लिए। इसलिए टर्शरी के केस में कोई भी यहां पर अभी दिक्कत है देखने को नहीं। तो ये देखिए <coughs> टर्शरी के केस में, किसके केस में, टर्शरी के केस में हमने कहा ठीक है सर बिल्कुल सही जा रहा है, एक नंबर, बोले तो झकास तरीके से चल रहा है, ठीक है भैया, ठीक है। और दिखाते हैं आपको इसी के अंदर, सी हो गया भैया, सी हो गया, ठीक है डन। चलो मैं आपको सारी रिएक्शन करवाऊंगा सर, कुछ नहीं छोड़ूंगा, मैं आपको इतनी गारंटी देता हूं। डी सर इसी के अंदर चल रहा है, हाँ मैंने कहा सब इसी के अंदर है, आ जाओ सर। एक मैं उससे और करवा के दिखाता हूं, किससे बेटा सर? अपन एनहाइड्राइड से भी करके देखते हैं एक बार, है ना, इथेनोइक एनहाइड्राइड से भी करके देखते हैं। मैंने कहा ठीक है देख लो सर, ये होता है आपका इथेनोइक एनहाइड्राइड, ये देखो दिख रहा है सर, बहुत इजी होता है इसको पता बनाने का तरीका, बहुत सी बुक्स में ये ऐसा दिखेगा आपको, तो घबराना नहीं है कभी इससे, है ना, बच्चों वाली चीज है। मुन्ना है मुन्ना, क्या है सर? मुन्ना है। ये देखो, अब अगर आप ध्यान से देखो तो सर कुछ नहीं होता है, आपको बस इतना याद रखना है, असाइल ग्रुप जोड़ना है, यही है ना असाइल ग्रुप, इस साइड भी है इस साइड भी है, कहीं से भी ले लो बस, ठीक है। मैं तो आपको बोलता हूं हर शॉर्ट ट्रिक पढ़ाऊंगा, यहां से जाएगा और यहां से एक एच चला जाएगा। अब ये वाला पार्ट और एच को ले आओ, क्या है C H three C O O और एक एच, क्या बन गया? एसिटिक एसिड बन गया। Very good sir, very good. अब क्या बचा सर? मैंने कहा पकड़ के लाओ, सी एच थ्री बचा है, एन के साथ एच बचा हुआ है, ठीक है। उसके बाद कौन आएगा? सी ओ और सी एच थ्री। सर जी फिर से अमाइड बन गया, चेक कर लो। तो मैंने आपको कहा ही था कि आप चाहे तो असाइल क्लोराइड्स ले लो, है ना, एसिड क्लोराइड्स ले लो, या तो फिर आप एक काम करो कि हमारे एसिड एनहाइड्राइड्स ले लो या फिर ईस्टर्स ले लो। तो ये भी फिर से वही बन गया। अब आप फिर से ध्यान से देखो तो C H three C O N H two होता तो अमाइड होता है इथेन अमाइड। क्या होता सर? इथेन अमाइड, लेकिन एन पे मिथाइल लग गया तो ये हो जाएगा N methyl ethane amide, N methyl ethane amide, N methyl ethane amide. देखो जल्दी, एन मिथाइल इथेन अमाइड, जल्दी देखिए सर। तो ये acylation में है सब कुछ, बिल्कुल। मैंने कहा अगर आप एक बार सीख गए ना क्या करना है, अपन सबको देख लेंगे, अपन सबको देख लेंगे। जल्दी नोट डाउन करो, डन। चलो ये देखिए सर, यही किया हुआ है सब कुछ। <clears throat> पहले अपन ने वही एसिड क्लोराइड से कराया, C H three C O C L, आपका एन इथाइल इथेनामाइड बन गया। फिर सेकेंडरी से करवा लिया मैंने, किससे करवा लिया? सेकेंडरी से, तो आपका एन एन डाइथाइल इथेनामाइड बन गया। बिल्कुल कुछ नहीं हुआ है सर। और मैं कहता हूं अगर <coughs> एक शॉर्ट ट्रिक वाली बात करूं तो सिर्फ एच सी एल निकालते जाना, एच सी एल निकल गया, बाकी जुड़ गया, ये बन गया आपका। अब यहां पर दो मिथाइल इथाइल ग्रुप जुड़े हुए थे, तो ये देखिए N N diethyl ethane amide, यही रहा, ठीक है। यहां देखिए बेंजीन अमाइन लिया था अपन ने, क्या लिया था? बेंजीन अमाइन, ठीक है, बेंजीन लिया था, ठीक है, हमने कहा अच्छी बात है। और ये इथेनोइक एनहाइड्राइड, कोई दिक्कत की बात नहीं है, तो मैंने कहा था कहीं से भी तोड़ दो, तो ये वाला तो एसिटिक एसिड बन के चले गया, COCH3 इसके पास जुड़ गया। तो ये देखिए CH3CONH2 amide है, मतलब इथेन अमाइड तो आना ही आना है, ये आ गया। और N पे क्या लगा हुआ है, बेंजीन, बेंजीन को क्या कहते हैं, फिनाइल, तो N phenyl इथेन अमाइड। घबराना नहीं है, घबराना नहीं है, बस मैंने क्या कहा है, घबराना नहीं है, जो घबरा गया तो वो निपट गया। <coughs> एक और रिएक्शन दिखाता हूं फिर आपको, पहले इतना नोट डाउन करो जल्दी, फिर एक और रिएक्शन दिखाता हूं अच्छी वाली, अच्छी रिएक्शन है सर, मजा आएगा, <coughs> मजा आएगा, मजा आएगा, ठीक है। चलो ले लिया स्क्रीनशॉट, लो, ठीक है। अब यहां देखो, बढ़िया रिएक्शन है, ध्यान से देखना। ये, ये देखो, ये देखिए बेंजाइल क्लोराइड, बेंजोइल क्लोराइड क्या होता है, बेंजोइल क्लोराइड। मैंने कहा प्रोसेस से जाने से पहले आप प्रोसेस समझ चुके हैं, तो सीधे काम करिए, H और Cl को बोलना बेटा bye bye tata, basic medium में होती है, इतना हमेशा याद रखना। तो बस बाय बाय हो गया, और क्या हुआ, क्या जुड़ रहा है, C double bond O C six H five. अब भैया अमाइड कहां से बनता है, C six H five C O N H two, और बेंजामाइड है सर इस बार, इस बार है बेंजामाइड। ये मैंने आपको पढ़ाया था बेंजामाइड, याद करो, एक हटा, ठीक है, बेंजाइल, दो हटे बेंजा, तीन हटे बेंजो, और एन पे मिथाइल लगा हुआ है, तो ये हो जाएगा N methyl benzamide, N methyl benzamide. जल्दी नोट डाउन करेंगे, यहां पर acylation आपका पूरा एंड हो जाएगा, जल्दी। <clears throat> एन मिथाइल बेंजामाइड, जल्दी, एन मिथाइल बेंजामाइड, जल्दी फटाफट लिखेंगे तो भयंकर मजा आने वाला है, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं होगी। बिल्कुल सही जा रहे हैं सर, टेंशन नहीं लेना है, टेंशन लोगे फंस जाओगे, टेंशन नहीं लेना है बिल्कुल। एन मिथाइल बेंजामाइड डन। चल ये देखो सर वही है बिल्कुल बेंजोइल, बेंजोइल, ओके ओके। देखिए ना, अमा-, amines also react with benzoyl chloride, अभी करवाया, C six H five C O C L, this reaction is known as benzoylation. Sir ji name reaction, यही अभी जो करवाई इसी को कहा जाता है बेंजोइलेशन, नेम रिएक्शन भैया, नेम रिएक्शन भैया, भैया नेम रिएक्शन फटाफट लिख लो, नेम रिएक्शन इंपॉर्टेंट रिएक्शन, जितने चांद सितारे, फुलझड़ी सितारे सब ऊपर डालने, सब डाल दो। बेंजोइलेशन नेम रिएक्शन है भैया, नेम रिएक्शन मजेदार, शानदार, लाजवाब, एक तरफा, बिल्कुल बोले तो एकदम झकास। चलिए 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 चलिए, हो गया डन। चलिए आगे चलते हैं। Sir carbylamine reaction, sir name reaction, भाई लिखते चलेंगे, ये सारी की सारी नेम रिएक्शंस हैं। कार्बल अमीन रिएक्शन, कुछ लोग इसको carbylamine reaction कहते हैं, लेकिन कार्बल अमीन रिएक्शन आप बोल सकते हैं, ठीक है। स्पेलिंग को याद रखिएगा, ये होता है सी आर बी वाई एल। पहली बात तो आपसे स्पेलिंग कोई पूछता नहीं है, ठीक है, स्पेलिंग कोई पूछता नहीं है, आपको रिएक्शन आनी चाहिए। वो आपसे पूछेगा भैया, वो आपसे पूछेगा कि कार्बल अमीन रिएक्शन क्या होती है, लेकिन आपको आना चाहिए बेटा। सबसे पहली बात, ये सिर्फ प्राइमरी अमीन्स देते हैं, एक ही कंडीशन है इसकी, पहले लिख लो, लिखवा लो भैया दिल में, बिल्कुल प्राइमरी अमीन देंगे ये, बस बात खत्म। तो अगर कभी सेकेंडरी और प्राइमरी आपके सामने रख दें और कोई बोले कि भैया बताओ प्राइमरी कौन है, तो भैया जो कार्बल अमीन रिएक्शन दे देगा वो प्राइमरी हो गया, जो कार्बल अमीन रिएक्शन दे देगा वो प्राइमरी हो गया, जो कार्बल अमीन रिएक्शन नहीं देगा वो प्राइमरी नहीं है। बिल्कुल इस बात का याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं आपको बोल रहा हूं। इसी का एक और नाम होता है कार्बल अमीन के साथ इसी को आइसोसाइनाइड टेस्ट भी कहा जाता है। आइसोसाइनाइड टेस्ट क्या कहा जाता है? आइसोसाइनाइड टेस्ट क्या कहा जाता है? आइसोसाइनाइड टेस्ट याद रखना है। मतलब सर आइसोसाइनाइड टेस्ट क्योंकि इसमें आइसोसाइनाइड बनेगा, जी हां, आपको आरएनसी मिलेगा। क्या मिलेगा? आरएनसी। एनसी मतलब आइसोसाइनाइड, एनसी मतलब आइसोसाइनाइड, एनसी मतलब आइसोसाइनाइड। पूरा पढ़ाया है नॉमेनक्लेचर के अंदर। बहुत ही गंदी स्मेल होती है इसकी, फाउल स्मेलिंग होती है। ये बनता है आपका, इसी को कहते हैं आइसोसाइनाइड, इसीलिए इस टेस्ट का नाम है आइसोसाइनाइड टेस्ट। या तो कार्बल अमीन रिएक्शन या तो आइसोसाइनाइड टेस्ट। जल्दी एक बार लिखेंगे कमेंट सेक्शन में आइसोसाइनाइड टेस्ट ओपी, जल्दी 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 एक बार थम्स अप के साथ आइसोसाइनाइड टेस्ट ओपी। चिल्ला चिल्ला के पढ़ेंगे कि बार बार एकदम बगल वाले घर तक आवाज पहुंच जाए कि क्या पढ़ रहे हैं, carbylamine reaction, isocyanide test क्या बनाता है? आइसोसाइनाइड। कैसी स्मेल होती है? फाउल स्मेलिंग, बहुत गंदी। बिल्कुल जल्दी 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 जल्दी, बस प्राइमरी अमीन होना चाहिए, चाहे वो एलिफेटिक हो, चेन वाला हो या एरोमेटिक हो, उससे फर्क नहीं पड़ता, उससे फर्क नहीं पड़ता। बस ये फर्क पड़ता है कि वो प्राइमरी होना चाहिए, बस। क्या होना चाहिए? प्राइमरी होना चाहिए, बात खत्म, उससे ज्यादा कोई दिक्कत की बात नहीं है यहां पर। चलो आ जाओ, <coughs> रिएक्शन पे आ जाते हैं। सर प्राइमरी अमीन लेना है, ये देखिए दिख रहा है मिथाइल अमीन। अगर आप देखें तो नाइट्रोजन से एक ही कार्बन जोड़ा है तो इसको अपन क्या कहेंगे? प्राइमरी अमीन। इसकी रिएक्शन क्लोरोफॉर्म, क्लोरोफॉर्म क्या होता है? CHCl3। भैया याद रखेंगे क्लोरोफॉर्म का फॉर्मूला CHCl3, क्लोरोफॉर्म वही हिंदी पिक्चर की जान, वही वाला, वही क्लोरोफॉर्म है। अब इसके साथ थोड़ा सा KOH बेसिक मीडियम, और इसको करो भैया हीट गरम गरम। मैंने बोला कौन सा टेस्ट है, टेस्ट का नाम बताओ भैया, मेरे को आवाज नहीं आ रही, कौन सा टेस्ट का नाम है? आइसोसाइनाइड टेस्ट, मतलब आइसोसाइनाइड बनेगा तो बनाओ भैया आइसोसाइनाइड। क्या होता है जल्दी बोलो, आइसोसाइनाइड क्या होगा? सर CH3NC बन गया आइसोसाइनाइड। साथ ही साथ सर पोटेशियम और क्लोरीन दिख रहे हैं KCl, और पानी तो इसकी जान है। बस आपकी रिएक्शन कंप्लीट हो गई, खत्म। ये जो बना आइसोसाइनाइड, ये इसी की फाउल स्मेलिंग आती है जो कि आपको कंफर्म करता है कि यहां पर आपने जो भी अमीन लिया है वो कौन सा अमीन है? प्राइमरी अमीन है। कौन सा अमीन है सर जी? प्राइमरी अमीन है, ये आपको पता होना चाहिए। फाउल स्मेलिंग होती है सर जी, बहुत ही बेकार फाउल स्मेलिंग सब्सटेंस या फिर फाउल स्मेलिंग बनता है भैया, जो बहुत प्रॉब्लम देता है। छी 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 छी, यहां तक आ रही मेरे को, मैंने कहा अरे यार ठीक है। तो ये बात आपको याद होनी चाहिए। कौन सी रिएक्शन है? Carbylamine reaction, carbylamine test, isocyanide test. ये सेकेंडरी और टर्शरी नहीं देगा, सेकेंडरी और टर्शरी नहीं देगा, ये बात हमेशा याद रखना, नहीं तो फिर दिक्कत है, <coughs> क्योंकि फिर हमेशा दिक्कत है। क्योंकि भैया अगर आप एक से ज्यादा बॉन्ड बनाओगे तो फिर आइसोसाइनाइड नहीं बनेगा, और आइसोसाइनाइड अगर नहीं बना तो आपका आइसोसाइनाइड टेस्ट नहीं होगा। आ जाइए पढ़ लेते हैं ऊपर, आपको अगर भरोसा नहीं है तो थोड़ा बहुत। Aliphatic and aromatic primary amines on heating with chloroform and ethanolic potassium hydroxide forms isocyanide और carbyl amines which are foul smelling substance. यही कहा था मैंने, बहुत बेकार। Secondary and tertiary amines do not show this reaction. This reaction is also known as carbylamine reaction or isocyanide test and used test for primary amines. बिल्कुल, कभी प्राइमरी और सेकेंडरी या प्राइमरी और टर्शरी को अगर डिस्टिंग्विश करना है तो इस टेस्ट का अपन यूज कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से। जल्दी नोट डाउन करेंगे, जल्दी नोट डाउन करिए, फिर अपन आगे बढ़ते हैं।
जल्दी जल्दी फटाफट जल्दी जल्दी नोट डाउन कर लीजिए सर, बिल्कुल एक तरफा। डन हो गया, <coughs> कोई दिक्कत तो नहीं? मेरे हिसाब से तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं होगी सर। क्लियर हुआ पक्का? यस सर। चलो अब अगर आप देखें, अगर मैं आपको यह दे देता, बताओ यहां हो पाएगी क्या नहीं हो पाएगी? कौन कौन बताएगा भैया? पहले कमेंट सेक्शन पूरा एकदम you know झकझका जाना चाहिए बिल्कुल। अरे सर हम बताते हैं, हम बताते हैं, हम बताते हैं, क्या रिएक्शन हो पाएगी क्या नहीं हो पाएगी, जल्दी जल्दी हो पाएगी क्या नहीं हो पाएगी, जल्दी जल्दी। एक मिनट का टाइम है आपके पास। सर क्या क्या होगी, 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 बिल्कुल होगी सर। क्यों? क्योंकि सर अगर देखें तो नाइट्रोजन एक ही कार्बन से कनेक्ट है, मतलब प्राइमरी अमीन है। बस सर अगर प्राइमरी अमीन है तो कोई दुनिया की ताकत नहीं रोक सकती इनको मिलने से, इनका मिलन कंफर्म है सर। सीधी बात है, आंख बंद करके आइसोसाइनाइड बना देना, ऊपर एनसी रख देना, बस बात खत्म। उसके बाद दो कंपाउंड बनाने का, एक केसीएल को बनाने का, डीहाइड्रोहेलोजनेशन वाला कंसेप्ट लग जाता है, बस खत्म। ये जो बन गया बेंजीन आइसोसाइनाइड, बस खत्म। यही है जो फॉल्स स्मेलिंग देगा, जो टेस्ट कंफर्म करेगा कि भैया yes aniline is primary, aniline is primary amine. ये उसने टेस्ट कंफर्मेशन दे दिया। सर नेम रिएक्शन है, इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, इंपॉर्टेंट टेस्ट है, डिस्टिंग्विश टेस्ट है, और क्या चाहिए, वन ऑफ द बेस्ट है सर। लिख लीजिए, मैं कह रहा हूं ना सर, ऐसी बताता हूं मैं इंपॉर्टेंट चीजें, कितना ज्यादा स्ट्रेस दे रहा हूं इसके ऊपर, क्योंकि काम की है सर, मिलेगी बार बार, आएगी बार बार घूमते फिरते, तब आना चाहिए आपको, इसीलिए जल्दी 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 फटाफट, इंपॉर्टेंट है, जल्दी डालिए इंपॉर्टेंट, फिर आगे बढ़ेंगे। डन, जल्दी हो जाए तो बताइएगा, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, कोई भी प्रॉब्लम हो तो बताइए। डन ना? ठीक है सर, तो क्लियर करते हैं, आगे चलते हैं। Sir reaction with nitrous acid, reaction with nitrous acid, sir ये भी बढ़िया है। क्वेश्चन नंबर फोर बोल रहा हूं मैं, fourth important reaction sir. Sir आएगा पेपर में, आप जान लगा लो सर, आएगा ये पेपर में। Reaction with nitrous acid, पहले मैं आपको एलिफेटिक amines के साथ दिखाऊंगा। पहले मैं आपको किसके साथ दिखाऊंगा बेटा? एलिफेटिक amines के साथ। एलिफेटिक amines मतलब चेन वाले, ठीक है, फिर मैं आपको एरोमेटिक के साथ भी दिखाऊंगा। मेनली तो ये इसका खेल एरोमेटिक के साथ है, मेनली तो इसका खेल एरोमेटिक के साथ है, लेकिन अपन पहले एलिफेटिक के साथ करेंगे। ठीक है, एलिफेटिक में पहले, एलिफेटिक मतलब चेन वाला, इसमें भी तीन होते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी अमीन। तो ये लीजिए सर, पहले प्राइमरी के साथ ये, ठीक है sir. Reaction with nitrous acid, nitrous acid बोले तो सर HNO2, HNO2 इसको कहते हैं नाइट्रस एसिड। ठीक है, और मैं इसको पता है क्या कहता हूं, who no, who no, who no कैसे, HONO, who no, मैं ऐसा कहता हूं इसको। देखो ना सर, दो ऑक्सीजन थे, दो ऑक्सीजन है, एक नाइट्रोजन एक हाइड्रोजन, मैं इसको ऐसा लिखता हूं। तो मैं यहां पर उसी को लेने वाला हूं, हु नो, और थोड़ी सी मात्रा HCl की। अच्छा, अब क्या होता है सर, डायरेक्ट अपन नाइट्रस एसिड नहीं डालते, इसको पहले बनाया जाता है। इसको बनाने के लिए दो चीजें लगती है सर, इसको बनाने के लिए दो चीजें लगती है, <coughs> एक तो सोडियम नाइट्रेट और HCl, इन दोनों के मिलाने से आपका HONO तैयार होता है। ठीक है, तो बहुत सी बुक्स में ये दोनों भी लिखा रहा है तो डरना नहीं है, बहुत सी बुक्स में अगर ये दोनों लिखा रहे तो डरना नहीं है, बात एक ही है, बात एक ही है। क्या तुम्हें याद है? नहीं, हमें याद नहीं है, आ जाओ, हमें याद नहीं है सर। मैंने आपको पढ़ाया था ये चैप्टर वन में डायजोटाइजेशन रिएक्शन, क्या याद है आपको, हुनो वाली? सर उसमें मैंने क्या पढ़ाया था, दो वाटर निकलना है सर। कितने वाटर निकलना है सर? दो वाटर। दो वाटर निकलना है, दो वाटर के लिए चार हाइड्रोजन ढूंढो। सर जी दो मिल गए, सर जी तीन मिल गए, सर जी चार मिल गए, यस सर चार हाइड्रोजन हो गए। सर दो ऑक्सीजन चाहिए, सर जी एक मिल गया, सर जी दो मिल गए, बिल्कुल निकल जाएगा। आप क्या बचा वो ले आओ सर, सी एच थ्री बचा, बगल में नाइट्रोजन बचा, ठीक है, फिर एक और नाइट्रोजन बचा सर, तो N2 आ गया, और फिर कुछ नहीं है तो सर Cl बचा। ये देखिए बस यही चीज बची है। तो अगर आप देखिए तो सर N2 जो होता है वो पॉजिटिव होता है और ये माइनस होता है। इसको अपन कहते हैं, अगर आपको पता हो तो डायजोनियम सॉल्ट कहते हैं, क्या नहीं कहते हैं? डायजोनियम सॉल्ट कहते हैं क्या नहीं कहते हैं? बिल्कुल कहते हैं सर, इसको अपन डायजोनियम सॉल्ट के नाम से जानते हैं। मैंने आपको एक चीज पढ़ाई थी सर, <coughs> जो डायजोनियम सॉल्ट होता है ना वो इतना स्टेबल नहीं था, उसको स्टेबिलिटी प्रोवाइड कर रहा था बेंजीन, तभी मैंने आपको पढ़ाया था बेंजीन डायजोनियम सॉल्ट। तो यहां पर ये इतना ज्यादा स्टेबल नहीं होता सर, ये तुरंत टूटेगा। जो बगल में इसके साथ पानी है ना, ये उसके प्रेजेंस में तुरंत टूटेगा, टूटेगा भाई टूटेगा, तुरंत टूटेगा। कैसे टूटेगा हम जानते हैं, पानी में दो चीजें होती है, H plus और OH माइनस। पानी में दो चीजें होती है, H plus और OH माइनस। तो अब देखो ये H बोलेगा Cl से, चल अपन चले, तेरे ऊपर भी तो माइनस है, तो ये तो फर्र हो गए।
अब भैया N2 के ऊपर प्लस आ गया, N2 गुस्से में, तेरे चक्कर में मेरा तो प्लस आ गया, आज तक मेरे पे कोई प्लस नहीं लगा पाया, मार्केट में 78% घूमता हूं मैं, दुनियादारी करने लगा, वो भी चला गया, कहता मैं भी जा रहा हूं, मैं ये देखो भाग गया। अब बेचारा CH3 तड़प तड़प के इस दिल से आ निकलती रही, इतने में उसको OH ने बोला टेंशन क्यों ले रहा, मैं हूं ना। तो भैया ये आ गया CH3OH। Sir तो जब भी आप प्राइमरी अमीन की रिएक्शन HONO से कराते हैं तो आपको <coughs> एल्कोहल मिलता है, ये बात याद रखना। जब भी आप प्राइमरी अमीन की रिएक्शन HONO से कराएंगे, किससे? प्राइमरी अमीन की, प्राइमरी अमीन की रिएक्शन अगर HONO से कराएंगे आप तो आपको क्या मिलता है? एल्कोहल मिलता है, बढ़िया शानदार तरीके से। अभी सेकेंडरी और टर्शियरी की बात नहीं करी मैंने, सिर्फ प्राइमरी अमीन की बात करी है, प्राइमरी एलिफेटिक अमीन की। ध्यान से सुनिएगा मैं क्या कहना चाह रहा हूं। मैंने अभी जो आपसे बात करी है वो करी है प्राइमरी एलिफेटिक अमीन चेन वाले, है ना। अभी बेंजीन वाले की बात नहीं करी, बेंजीन होता तो फिर तो डाइजोनियम सॉल्ट ही बनता बिल्कुल, क्योंकि वो स्टेबल करवा देता है, लेकिन इस केस में स्टेबल नहीं होता है भैया। जल्दी देखेंगे, बिल्कुल बिल्कुल शानदार तरीके से देखने वाले हैं, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं है, बिल्कुल डन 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 डन। जल्दी। <coughs> Primary aliphatic amines, primary aliphatic amine, जल्दी देख लो भाई, जल्दी देख लो। <coughs> हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं? फिर मैं सेकेंडरी पे आता हूं, फटाक से सेकेंडरी पे आता हूं बहुत तेजी में। समझ में आया ना कि यहां पर क्यों नहीं रुका, क्योंकि ये अनस्टेबल था, इसने तुरंत पानी से रिएक्ट किया और क्या बना लिया, अल्कोहल बना लिया, बात खत्म हो गई, बात खत्म हो गई, कोई दिक्कत की बात नहीं थी। अच्छे से स्क्रीनशॉट लेंगे सर, सर ये इंपॉर्टेंट चीज है बहुत ज्यादा, क्योंकि अगर ये नहीं समझोगे ना तो फिर तो दिक्कत बहुत ज्यादा आने वाली है। चलो जल्दी जल्दी जल्दी, ठीक है, सेकेंडरी पे आ जाऊं, सेकेंडरी पे आ जाऊं, जल्दी स्क्रीनशॉट ले लिया, ठीक है सर। नारन नारन ना नारन नारन ना। तो प्राइमरी में हमारा बन गया अल्कोहल, ठीक है ठीक है, फटाफट एक ही बार में। चलो बढ़े आगे, कोई दिक्कत तो नहीं? ये सेकेंडरी है क्या? नहीं सर, सर सिर्फ HONO ले रहे हैं। क्या ले रहे हैं? सिर्फ HONO। HCl का इतना पार्ट नहीं है इसमें, सेकेंडरी में इतना पार्ट नहीं है, अगर आपको लेना चाहे तो बाद में ले लीजिएगा। अपन सिर्फ HONO का ले रहे हैं, प्राइमरी में पार्ट अच्छा होता है उसका, सेकेंडरी में नहीं है। अब पता क्या होता है सर, H2O निकालना है। क्या निकालना है? H2O। अगर HCl होता तो अपन दो वाटर निकालते, लेकिन यहां पर सिर्फ H2O निकालना है। देखो तो एक H तो मिल गया, दूसरा H और O भी मिल गया। मैंने कहा ठीक है उड़ा दो, पहले तो उड़ा के फेंक के मारो। क्या बचा? CH3 N CH3, ठीक है, एक वैलेंसी फ्री हो गई। तो यहां पर नाइट्रोजन भी फ्री बैठा है, नाइट्रोजन आ गया। अब नाइट्रोजन की कितनी फ्री है? दो, ये जुड़ गया सर। ये कंपाउंड तैयार होता है सेकेंडरी केस में। सेकेंडरी में ये कंपाउंड तैयार होता है, इसको कहते हैं नाइट्रोसोअमीन। नाइट्रोसोअमीन येलो ऑयल कहा जाता है। पता है अगर आप ncert वगैरह में चेक करोगे ना तो ये करवाया ही नहीं है, आपको सिर्फ प्राइमरी करवाया और प्राइमरी में उसने बोल दिया अल्कोहल बनाए और लिख देता है वहां पर सेकेंडरी और टर्शरी अलग मैनर में रिएक्ट करते हैं। लेकिन अपन क्या करते हैं यहां पर देख लेते हैं सेकेंडरी भी बनाता है, जो मैंने आपको दिखा दिया बढ़िया तरीके से। तो ये आपको मिल गया नाइट्रोसो अमीन येलो ऑयल। तो सर जब भी येलो ऑयल वगैरह मिल जाए तो समझ जाना सेकेंडरी अमीन है आपका। ये कौन सा अमीन है? सेकेंडरी अमीन। और अगर अल्कोहल मिलता है तो भैया अपन क्या कहते हैं? प्राइमरी अमीन है। अल्कोहल मिलता है तो अपन क्या कहते हैं? प्राइमरी अमीन है। तो भैया ये मिल गया सेकेंडरी अपन का एलिफेटिक अमीन। मैंने कहा ठीक है सर। तो प्राइमरी अमीन क्या बनाएगा जरा कमेंट सेक्शन में लिखो अल्कोहल। सेकेंडरी अमीन क्या बनाएगा? नाइट्रोसो अमीन, मतलब येलो ऑयल, ठीक है, येलो ऑयल, कोई दिक्कत की बात नहीं है बिल्कुल। अब बारी टर्शरी अमीन की, अब बारी टर्शरी अमीन की, ठीक है। मैं आपको ये बेटा इसलिए करवा रहा हूं कि आपको दिक्कत ना हो आगे, और अभी जब मैं टेस्ट पे आऊंगा ना तब सारे वो भी करवाऊंगा, टेंशन मत लो, टेस्ट पे भी करवाएंगे। अब आते हैं टर्शरी अमीन पे। चलो भाई सर टर्शरी अमीन में तो पानी निकालना है, तो पानी तो निकलेगा नहीं क्योंकि सर हमारे पास तो एक ही एच है, हमें तो दो एच चाहिए होता है, यहां तो एच है ही नहीं, इसीलिए सर इसमें पानी नहीं निकलता और इसमें सिर्फ कुछ नहीं होगा, वो पूरा का पूरा कंपाउंड इसके साथ जुड़ जाएगा और नाइट्राइट सॉल्ट बना लेगा, HNO2 ऐसा, ये पूरा नाइट्राइट सॉल्ट बना लेगा, पूरा जुड़ गया बस। तो कलरलेस आपको नाइट्राइट सॉल्ट मिल जाता है इस तरीके से, ठीक है। ये मिल गया आपको नाइट्राइट सॉल्ट, ठीक है। सारी रिएक्शन जो होती है जीरो से फाइव डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में होती है। कितने में होती है? जीरो से फाइव डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में। तो जब प्राइमरी अमीन लिया, सबसे इंपॉर्टेंट प्राइमरी वाला है, क्या बनेगा? अल्कोहल। सेकेंडरी में नाइट्रोसोमीन येलो ऑयल, टर्शरी में नाइट्राइट सॉल्ट बनेगा कलरलेस, कोई दिक्कत की बात नहीं। तीनों एलिफेटिक अमीन के बारे में बता दिया है भैया। प्राइमरी अमीन का तो ncert में भी दिया है, सेकेंडरी और टर्शरी का सिर्फ इतना बोल दिया था कि वो अलग तरीके से रिएक्ट करते हैं, कैसे करते हैं वो नहीं बताया था, लेकिन मैंने वो भी बता दिया कि ऐसे ऐसे करते हैं। तो भैया अगर कभी आ जाए प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी में डिस्टिंग्विश तो भी अपन इसको यूज कर सकते हैं। वैसे मैं टेस्ट के फॉर्म में अलग से फिर से पढ़ाऊंगा, तब टेंशन लेने की बात नहीं है। पहले इसको नोट डाउन करो, जल्दी आगे बढ़ते हैं। अब अपन आएंगे एरोमेटिक पे, अब अपन आएंगे एरोमेटिक पे। <coughs> डन। देखिए three classes of amines react differently with nitrous acid. देखो तीनों प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी तीनों अलग से करते हैं। Which is prepared from a mineral acid and a sodium nitrite. Sodium nitrite और मिनरल एसिड के साथ बनाया जाता है किसको? इसको, ठीक है, बिल्कुल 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 डन। चलो अच्छा एक चीज और बोलूंगा, <coughs> आप पीछे देख लीजिएगा, मैंने शायद सोडियम नाइट्राइट में मेरे को जहां तक याद आ रहा है कि गलती से ऐसा ना हो मैंने आपको NO3 लिख दिया हो, ठीक है। NO3 nitrate होता है, जो NO3 होता है ना वो नाइट्रेट होता है बेटा, ठीक है। तो वो देख लीजिएगा जल्दी जल्दी में वो लिखा जाता है क्योंकि सबसे ज्यादा यूज ये आता है, नाइट्राइट ये होता है, तो सोडियम नाइट्राइट ही लिखा है ना बेटा, वो देख लेना बस एक बार, अगर नहीं लिखा हो तो उसको प्लीज करेक्ट कर लीजिएगा प्लीज, ठीक है। वो क्या है जल्दबाजी में, नहीं तो मैंने NaNO3 लिख दिया हो, क्योंकि सोडियम नाइट्रेट सबसे ज्यादा यूज होता है, मतलब कि कॉमनली फाउंड होता है नाइट्रेट, नाइट्राइट ज्यादा यूज नहीं होता, इसलिए अपन ने ये थोड़ा सा गलती से वहां पर 2 या 3 लिखा गया होगा, तो प्लीज वो तो कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी उसमें। चलिए देखिए बिल्कुल <coughs> वही HNO के 2 के साथ कराई, ये बन गया आपका डाइजोनियम सॉल्ट, जो कि कैसा था, अनस्टेबल, काय में डाल दिया पानी में, तो ये देखिए अल्कोहल बन गया। क्या बन गया सर? अल्कोहल बन गया। <coughs> क्या बन गया सर? अल्कोहल बन गया। मैंने कहा ठीक है सर, मैंने कहा अल्कोहल बन गया तो कोई दिक्कत थोड़ी है, बढ़िया चल रहा है, एक नंबर फिर तो। Primary aliphatic amine reacts with nitrous acid to form aliphatic diazonium salt, aliphatic diazonium salt which being unstable, जो कि अनस्टेबल होता है, liberate nitrogen gas quantitatively and alcohol. Quantitative evolution of nitrogen is used for estimation of amino acids and proteins. तो ये जो हमारा नाइट्रोजन गैस यहाँ पर इवोल्यूशन होता है ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसको हम estimation of amino acids and protein में यूज करते हैं अपन, ठीक है। बस याद रखना है कि यहां से हमें क्या मिल जाता है, अल्कोहल और नाइट्रोजन गैस लिबरेट हो जाती है। किसके साथ है? प्राइमरी amines के साथ। सेकेंडरी और टर्शरी का मैं आपको बता चुका हूं, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं है। जल्दी जल्दी नोट डाउन करेंगे, जल्दी जल्दी नोट डाउन करेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं आने वाली। डन हो जाए तो बताएंगे जरूर सर। क्लियर है पक्का? चलिए डन। अब आएगा अपन का बेंजीन वाले के साथ। किसके साथ? बेंजीन वाले के साथ सर। सर बेंजीन वाले के साथ बढ़िया रिएक्शन होती है, कोई दिक्कत की बात नहीं होती। बेंजीन वाले के साथ एक तरफा रिएक्शन है। ये तो पूरी डाइजोनियम सॉल्ट ही रिएक्शन है भाई, ये तो पूरी की पूरी डाइजोनियम सॉल्ट वाली रिएक्शन है। बिल्कुल वही करना है सर। मैंने टेम्परेचर आपको बताया कितने से कितना रखना है, zero to five degree centigrade, ठीक है, जीरो टू फाइव डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, पूरी वही है। टू एच टू ओ निकालने का, बिल्कुल टू एच टू ओ निकालने का। ये देखो अब क्या बचता है सर जी, बेंजीन के ऊपर बनता है एन टू सी एल, ये प्लस ये माइनस, लेकिन बेंजीन इसको स्टेबिलिटी प्रोवाइड कर देती है, तो ये बन गया benzene diazonium chloride, benzene diazonium chloride. और इस रिएक्शन को कहा जाता है डायजोटाइजेशन रिएक्शन। इस रिएक्शन को कहा जाता है डाइएजोटाइजेशन रिएक्शन। क्या कहा जाता है? डाइएजोटाइजेशन रिएक्शन। बिल्कुल सर, ये है हमारा एरोमेटिक अमीन, एरोमेटिक अमीन है ये हमारा। तो एरोमेटिक अमीन में हमारा जो डाइजोनियम सॉल्ट बनता है वो अच्छा खासा स्टेबल होता है, कोई दिक्कत की बात वहां पर नहीं आती। देखिए aromatic amine reacts with nitrous acid at low temperature 273 to 278, मतलब 0 से 5, to form diazonium salt, a very important class of compound used for synthesis of variety of aromatic compounds. अभी अपन पढ़ेंगे, पहले अपन amines खत्म करेंगे फिर डाइजोनियम सॉल्ट ही पढ़ेंगे, उसमें अपन देखेंगे बहुत यूज होता है सर। बिल्कुल एग्जैक्टली यही रिएक्शन है। Secondary and tertiary amine reacts with nitrous acid in a different manner, और वो डिफरेंट मैनर क्या था वो मैंने आपको बता दिया। बिल्कुल यहां पर मैंने आपको खत्म कर दिया reaction with nitrous acid, reaction with nitrous acid समाप्त कर दिया है। जल्दी देख लो sir, reaction with nitrous acid पूरा समाप्त कर दिया है बढ़िया और शानदार तरीके से। देख के बताइए सर, देख के बताइए <clears throat> कोई भी प्रॉब्लम आई हो तो। इसको कहते हैं डायएजोटाइजेशन रिएक्शन। बिल्कुल डन सर। चार पढ़ाइए केमिकल प्रॉपर्टीज में, चारों इंपॉर्टेंट है, एकदम जुबानी याद होनी चाहिए।
पहले मैं alkylation सिंपल अल्काइल ग्रुप जोड़ रहा था, वो तो पीछे भी हुई थी। दूसरी acylation, acylation में क्या होता है, असाइल ग्रुप जोड़ता है, वो तीन लोग से मिल सकता है, या तो एसिड क्लोराइड, या तो ईस्टर, या तो एनहाइड्राइड। फिर जो आई थी सर कार्बल अमीन, ए बाबा रे बाबा, उसको तो धोख कर लेना। कार्बल अमीन रिएक्शन सिर्फ प्राइमरी amines देते हैं और कोई नहीं देता है, और इसको आइसोसाइनाइड टेस्ट बोलते हैं क्योंकि आइसोसाइनाइड बनता है फाउल स्मेलिंग सब्सटेंस। उसके बाद सर reaction with HONO। अगर मैं बात करूं बेंजीन की, तो बेंजीन बहुत अच्छे से, सॉरी एनिलीन जो होता है, एनिलीन बहुत बढ़िया तरीके से HONO test देता है, डाइजोनियम सॉल्ट बनाता है बढ़िया। लेकिन जब मैं एलिफेटिक की बात करूं, चेन की बात करूं, तो चेन में प्राइमरी वाला अल्कोहल बनाता है, सेकेंडरी वाला आपका क्या बनाता है, नाइट्रोसोअमीन येलो ऑयल, और टर्शियरी, टर्शियरी वाला क्या बनाता है, नाइट्राइट सॉल्ट। क्या बनाता है सर, नाइट्राइट सॉल्ट। ये आज अपन ने देखा, ये आज अपन ने देखा, क्या बोलते हो, ये अपन ने आज देखा बढ़िया और शानदार तरीके से। डन, बढ़िया देखा, कोई दिक्कत की बात यहां तक नहीं आई है। चलो फाइनली आज यहां पर समाप्त। अभी पूरा नहीं हुआ है, अभी अगर आपने देखा हो तो इसका पार्ट टू भी है, वहां पर आएगा मजा तो बेसिकली, क्योंकि वहां पे भी तीन चार रिएक्शंस है जो मुझे आपको करवानी है, ठीक है। तो केमिकल प्रॉपर्टीज का एक पार्ट और है, तो कल बने रहना है आपको मेरे साथ, जुड़े रहना है आपको मेरे साथ। कोई भी प्रोसेस अगर आपको नहीं समझ में आई तो प्लीज एक बार कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिए। वैसे मेरे हिसाब से सारी चीजें बढ़िया, एक नंबर बोले तो झकास, एक नंबर बढ़िया तरीके से, एकदम फाड़ू तरीके से, ठीक है। और अगर सब बढ़िया लगा तो एक बार <coughs> फायर वाला इमोजी डाल देना, फिर अपन आगे देखेंगे बढ़िया और शानदार तरीके से, ठीक है। और अगर कोई आज <coughs> फर्स्ट टाइम आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आपको कल के रिकॉर्डेड लेक्चर्स और लाइव लेक्चर्स बराबर मिलने लगेंगे, ठीक है। <coughs> डन। अब मिलते हैं कल पार्ट टू में, कितने बजे सर? सेम टाइम सेम जगह। चलिए okay, bye bye, take care, जय हिंद।